नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका sahitrade चैनल के ऊपर। दोस्तों, स्टॉक मार्केट में जब भी कोई बिगिनर होता है या फिर नया नया स्टॉक मार्केट अभी ट्रेड करना शुरू कर देता है तो उसका एक ही उद्देश्य होता है कि किस तरीके से मैं इंट्राडे में ट्रेड करके पैसे कमा सकूं, और उसके लिए वो price action, indicator, candlestick pattern, इन सब के जंजालों से निकल के पैसे कमाने की कोशिश करता है। लेकिन शुरुआत में क्या होता है ना, कोई strategy ठीक से वर्कआउट होती है, ना कोई इंडिकेटर ठीक से समझ में आता है, तो प्रॉफिट तो ज़्यादा होता नहीं है, लेकिन लॉस बहुत ज़्यादा हो जाता है। और वो जो बिगिनर होता है वो हमेशा बिगिनर ही रहता है और मार्केट से निकल जाता है, क्योंकि समझ ही नहीं आ रहा होता कि किस तरीके से strategy वर्कआउट होती है। तो इन सारी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए मैं आपके लिए एक बढ़िया strategy लाया हूं जो आप इंट्राडे में यूज़ कर सकते हैं और अच्छे तरीके से प्रॉफिट कमा सकते हैं। इस strategy को मैंने बैक टेस्ट किया है और लगभग इसकी एक्यूरेसी आप देखोगे तो 75% तक एक्यूरेसी आती है। मतलब आप अगर 10 ट्रेड ले रहे हो तो उसमें से 7 ट्रेड आपके पॉजिटिव बंद हो सकते हैं और 3 में स्टॉप लॉस हिट हो सकता है। तो क्या है ये strategy, कौन से रूल इसके लिए फॉलो करने हैं, आइए देखते हैं स्क्रीन के ऊपर। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हैं ट्रेडिंग व्यू हमने यहाँ पे ओपन कर लिया है और सबसे पहले रूल समझ लेते हैं, क्योंकि रूल पता होना बहुत ज़रूरी है, इंट्राडे ट्रेडिंग में रिस्क इन्वॉल्व होता है। अब जो टाइम फ्रेम हमें Select करना है वो है 15 मिनट का टाइम फ्रेम। 15 मिनट की कैंडल स्टिक आपको देखनी है और कौन सी कैंडल स्टिक देखनी है, सवा नौ से साढ़े नौ बजे, यानी कि पहली कैंडल सवा नौ बजे मार्केट ओपन होता है, साढ़े नौ बजे पहली 15 मिनट की कैंडल क्लोज होती है। तो पहली 15 मिनट की कैंडल लेनी है हमें, वो कंसिडर करनी है। और वो कैंडल कैसी होनी चाहिए, बिलो 1% होनी चाहिए, चाहे ऊपर जाता हुआ मार्केट हो या फिर नीचे जाता हुआ मार्केट हो, पहले कैंडल ने 1% से ज़्यादा मूवमेंट नहीं देनी चाहिए। तो हमें क्या देखना है, 9:15 से 9:30 की कैंडल लेनी है और वो कैंडल 1% के नीचे मूवमेंट होने वाली हो, होनी चाहिए। मतलब 0.8 हो सकता है, 0.5 हो सकता है, 0.7 हो सकता है, 0.9 हो सकता है फॉर दैट मैटर, बट 1% से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए उसकी जो मूवमेंट है वो। उसके बाद हमें क्या देखना है, उस कैंडल का हाई और लो मार्क कर देना है। सेम जो 15 मिनट की कैंडल है जो 1% से नीचे है उसकी आपको हाई और लो मार्क कर देना है। उसके बाद आप जिस भी डायरेक्शन में ब्रेकआउट आएगा, चाहे हाई ब्रेक करके ऊपर मार्केट जाता है, चाहे लो ब्रेक करके नीचे मार्केट जाता है, तो आपको वहां पे ट्रेड लेना है। अगर हाई ब्रेक करता है तो आप बाय के साइड का ट्रेड लेंगे और लो ब्रेक करता है तो आप शॉर्ट की साइड का यानी सेल के साइड का ट्रेड लेंगे। लेकिन यहाँ पे आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये ध्यान में रखनी है कि आपका जो टारगेट होगा वो मिनिमम टारगेट आपको 1% रखना है। कभी-कभी उसके नीचे भी आपको टारगेट मिल जाता है अगर सपोर्ट रेजिस्टेंस होंगे तो।
उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको एक परसेंट का ही टारगेट यहाँ पे लेना है, एक परसेंट से ज़्यादा टारगेट यहाँ पे नहीं लेना है। कभी-कभी मिल भी जाता है अगर मोमेंटम अच्छा रहेगा तो, लेकिन आपका एम ये होना चाहिए कि एक परसेंट टारगेट पे एटलीस्ट मैं फिफ्टी परसेंट जो भी अपनी पोजीशन है वो हल्की कर दूं। और स्टॉप लॉस आपको लगा देना है यहाँ पे। अगर आपने शॉर्ट साइड का ट्रेड लिया है तो कैंडल का हाई आपका स्टॉप लॉस होगा, अगर आपने बाय साइड का ट्रेड लिया है तो कैंडल का लो आपका क्या होगा, यहाँ पे स्टॉप लॉस मेंटेन आपको करना है। स्ट्रिक्टली टारगेट और स्टॉप लॉस को फॉलो करके ही ये strategy फॉलो करनी है और उसी के साथ ही आपके जो पैसे हैं वो इंट्राडे में बनेंगे। तो रियल टाइम एग्जाम्पल पे चलते हैं और वो सारी चीज़ें मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं एच डी एफ सी बैंक का 15 मिनट का चार्ट हमने ओपन कर दिया है और आपको यहाँ पे पहली कैंडल देखनी है। ये जो एरो के साथ मैंने मार्क की है वो कैंडल आपको यहाँ पे देखनी है, क्योंकि अगर आप देखोगे टाइम नीचे आपको दिखाई देगा, थोड़ा सा इसको हटा देता हूँ मैं, तो ये टाइम आपको दिखाई देगा। 23 मार्च का ये ट्रेड है और 9:15 की कैंडल है, मतलब ये पहली कैंडल है मार्केट खुलने के साथ की। तो दोस्तों अगर ये कैंडल आप देख रहे हो सवा नौ बजे की और ये जो वाइट कलर का मैंने मार्क किया है यहाँ पे आप, आप अगर देखोगे तो इस कैंडल का जो मूवमेंट है वो माइनस पॉइंट फिफ्टी टू परसेंट है और हमारा रूल क्या है, वन परसेंट के नीचे होनी चाहिए वो कैंडल। तो ये रूल में हमारे बैठ रही है और इसको थोड़ा सा डिलीट कर देते हैं ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। तो इसका हाई और लो आपको मार्क कर देना है, तो हॉरिजॉन्टल लाइन आप ले सकते हो, इसका हाई मार्क करना है, इसका लो आपको मार्क कर देना है और जैसे ही ब्रेकआउट आता है वैसे आपको यहाँ पे ट्रेड इनिशिएट करना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं इस नेक्स्ट कैंडल ने आपको यहाँ पे ब्रेकआउट दे दिया है, लेकिन बहुत सारे लोगों की यहाँ पे कंफ्यूजन होती है कि 15 मिनट की कैंडल के ऊपर ब्रेकआउट क्लोजिंग का वेट, वेट करना है, किस तरीके से ट्रेड करना है। तो मैं आपको एक सिंपल चीज़ बता देता हूँ, अगर आपको हाई लो मार्क कर देते हो आप, तो हाई लो मार्क करने के बाद आप सीधे आ जाइएगा 5 मिनट के चार्ट के ऊपर। तो आप अगर 5 मिनट के चार्ट के ऊपर आते हो तो आपको जो भी कैंडल 5 मिनट का यहाँ पे ब्रेकआउट देती है उस कैंडल पे आप एंट्री कर सकते हो। तो हम थोड़ा सा 5 मिनट के चार्ट के ऊपर देखते हैं। अगर हम 5 मिनट का चार्ट यहाँ पे देखें तो आपको पता चलेगा किस तरीके से। तो जैसे कि आप देख रहे हो 5 मिनट कैंडल स्टिक के ऊपर आने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि किस तरीके से ये कैंडल स्टिक ने ब्रेकआउट दिया है। तो 5 मिनट की 9:45 की जो कैंडल है उस कैंडल ने ब्रेकआउट दे दिया है, हाई ब्रेक कर दिया है 15 मिनट की कैंडल स्टिक का जो हमने यहाँ पे मार्क करके रखा है। तो अगर आप इस कैंडल में एंट्री करते हो या इस कैंडल के कंप्लीट होने के बाद भी एंट्री करते हो तो कोई भी दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये आपकी पहली कैंडल हो गई, उस दूसरी कैंडल और तीसरी कैंडल, यहाँ पे आपकी पूरी जो है 15 मिनट की कैंडल कंप्लीट हो जाती है। फिर उसके बाद ये तीन कैंडल मतलब नेक्स्ट 15 मिनट की कैंडल, और जैसे ही 9:45 की कैंडल बनने लग गई है यहाँ पे ब्रेकआउट आ गया है। तो 5 मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर आप शिफ्ट हो सकते हो 15 मिनट से, एंट्री के लिए बोल रहा हूँ मैं।
और उसके बाद आपको ट्रेड अगर फॉलो करना है तो फिर से आप 15 मिनट के चार्ट के ऊपर फॉलो कर सकते हो। तो इस ट्रेड को किस तरीके से एंड करना है वो भी देख लेते हैं। सो, फिर से हम थोड़ा 15 मिनट के चार्ट के ऊपर आएंगे यहाँ पे, तो देखने में और समझने में आसानी हो जाएगी हमें। तो ट्रेड हमारा था यहाँ पे, जैसे कि ये कैंडल 23 मार्च और ये तीसरी जो कैंडल है यहाँ पे ब्रेकआउट आया है। अब ब्रेकआउट के बाद जो मैंने आपको बोला था कि एक परसेंट तक का टारगेट रखना है, यहाँ पे हमें टारगेट मिला है 1.44%, यानी कि बाईस पॉइंट पचपन पॉइंट बाईस पॉइंट पचपन का टारगेट हमें यहाँ पे मिला है। एक परसेंट भी हम अगर यहाँ पे कंसिडर करते हैं तो 15 से 16 पॉइंट तक का हमें टारगेट मिल जाता है। और जो रिस्क रिवॉर्ड यहाँ पे आप देख सकते हो 2.62, यानी कि वन एस टू थ्री के आसपास यहाँ पे आपको क्या होता है कि रिस्क रिवॉर्ड देखने के लिए मिलता है। और स्टॉप लॉस जो हमने यहाँ पे आपको बताया था कि इसी सेम 15 मिनट के कैंडल का लो स्टॉप लॉस लगाना है, यानी कि आपका स्टॉप लॉस हो गया लगभग छः रुपये और उसके अगेंस्ट में आपको मिल रहे हैं लगभग सोलह रुपये। तो इंट्राडे के लिए काफ़ी अच्छा यहाँ पे ट्रेड बन सकता है। ये एक एग्जाम्पल हो गया। अभी थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करते हैं और, और भी एग्जाम्पल यहाँ पे हम देखते हैं। थोड़ा सा पीछे जाएंगे क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि बैक टेस्टिंग हम चार्ट के ऊपर किस तरीके से करते हैं मैन्युअली। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो ट्रेड है ये 15 मार्च का ट्रेड है और 15 मिनट की पहली कैंडल अगर आप देखोगे तो प्लस पॉइंट थर्टी नाइन परसेंट आपको दिखाई दे रही है। भले ही कैंडल रेड बनी है लेकिन क्योंकि गैप अप ओपन हुआ है इसकी वजह से ये प्लस में दिखाई दे रहा है, छः रुपये प्लस में बंद हुई है और उसका परसेंटेज जो है वो पॉइंट थर्टी नाइन परसेंट है, यानी कि ये हमारी रूल में बैठता है। और रूल के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे हाई और लो मार्क करेंगे। तो ये प्रीवियस वाला हाई हम यहाँ पे ले लेते हैं और इसको लो को इस तरीके से यहाँ पे मार्क कर देते हैं। और जैसे ही इस कैंडल का लो ब्रेक हुआ है यहाँ पे ट्रेड इनिशिएट हुआ है और आप देख सकते हैं लगभग 10 बजे के आसपास ट्रेड इनिशिएट हुआ है। और टारगेट की अगर हम बात करें तो इस कैंडल की अगर बात करें तो 3 बजे तक हमें हमारा टारगेट जो है वो मिल गया है। 32 पॉइंट का टारगेट यहाँ पे हमें मिला है। जैसे कि आप यहाँ पे देखते हैं बत्तीस पॉइंट पंचानवे रुपए का यहाँ पे टारगेट मिला है। 2% के आसपास हमें टारगेट यहाँ पे मिला है। और स्टॉप लॉस हमने लगाया था इसी कैंडल का हाई, यानी कि बारह रुपये पैंतीस पैसे का हाई और बत्तीस रुपये के आसपास का टारगेट। जैसे मैंने बताया था कि 1% के ऊपर हमें पहला टारगेट जो है वो यहाँ पे ले लेना है, एटलीस्ट 50% आपका जो स्टॉक है वो बेच देना है। और 1% की अगर हम बात करें तो भी 16 पॉइंट हमें यहाँ पे मिल जाते हैं और one S to one point three five का यहाँ पे रेशो, रिस्क रिवॉर्ड रेशो हमें मिल जाता है। तो काफ़ी अच्छी strategy है, बैक टेस्टेड strategy है, तो आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। एक और एग्जाम्पल देखते हैं और ये आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पे और यहाँ पे भी हमें प्रॉफिट यहाँ पे मिला है। ये तीन मार्च का ट्रेड है और पहली कैंडल है पॉइंट सेवेंटी टू परसेंट और उसके बाद ब्रेकआउट आया है और यहाँ पे वन पॉइंट फोर्टी का टारगेट हमें मिला है वन पॉइंट फोर्टी परसेंट का। करंट आपका यहाँ, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा करंट जो प्रॉफिट एंड लॉस यहाँ पे मेरा चल रहा है, यानी कि आज की डेट उनतीस तारीख की डेट का जो हम ट्रेड हम यहाँ पे देख रहे हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से इस ट्रेड को इनिशिएट किया गया था। First 15 मिनट की कैंडल अगर हम बात करें तो ये 15 मिनट की कैंडल थी और जिस कैंडल का आप मूवमेंट देख रहे हो पॉइंट सेवेंटी सेवन परसेंट था। तो अगर हम इसका हाई लो अगर मार्क करें तो इस तरीके से इसका हाई मार्क होता है और इस तरीके से इसका लो मार्क होता है। स्टॉक ने यहाँ पे ब्रेकआउट दे दिया, उसके बाद स्टॉक नीचे आया और फिर से प्रॉफिट में अभी थोड़ा बहुत ट्रेड दिखा रहा है। अभी लगभग सवा दो के आसपास हुआ है, यानी कि मेरे पास सवा तीन बजे का टाइम है। अगर ये एक परसेंट तक टारगेट दे देता है तो हम उसमें निकल जाएंगे, या फिर उससे कम में अगर टारगेट देता है और इंट्राडे का टाइम खत्म हो जाता है तो हम फिर भी प्रॉफिट में इस ट्रेड को एग्जिट कर सकते हैं। फिलहाल no profit no loss zone पे चल रहा है, तो आप देख सकते हैं किस तरीके से strategy वर्कआउट होती है। थोड़ा नीचे आने के बाद भी हमारा स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट नहीं हुआ है, तो discipline के साथ हम स्टॉप लॉस को फॉलो कर रहे हैं और उसके बाद अगर ऊपर जाएगा तो जो भी ट्रेड होगा वो हम एक्सेप्ट कर लेंगे और एग्जिट कर लेंगे। तो ऐसा नहीं है कि इस strategy में स्टॉप लॉस हिट नहीं होता। आप देख रहे हैं पेशेंस बहुत लगते हैं इस strategy में। अगर आप पेशेंस के साथ ट्रेड करते हो तो काफ़ी अच्छे यहाँ पे प्रॉफिट्स बना सकते हो। अगर हम स्टॉप लॉस की बात करें तो एक आध स्टॉप लॉस भी हिट हुआ है हमारा। ये देखिए आप देख सकते हैं ये जो ट्रेड है इसमें हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ है। पहली कैंडल जो थी पॉइंट फोर्टीन परसेंट की थी, ब्रेकआउट हमें मिल गया, ट्रेड हमें इनिशिएट हो गया, लेकिन एक परसेंट जो था वो सोलह पॉइंट के आसपास हमें यहाँ पे मिलता था, लेकिन नीचे आ गया स्टॉक और हमारा यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट हो गया। तो यहाँ पे स्टॉप लॉस भी हिट हो सकते हैं। जैसे मैंने कहा था कि दस में से अगर आप सात या छः ट्रेड भी अच्छे यहाँ पे इनिशिएट कर लेते हो तो काफ़ी अच्छी एक्यूरेसी मिल जाती है। वैसे सेवेंटी सेवेंटी फाइव परसेंट की एक्यूरेसी इस पर्टिकुलर strategy में आपको देखने के लिए मिलती है, तो आप इस strategy का इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन फिर एक बार बैक टेस्ट खुद भी कीजिएगा, अलग-अलग स्टॉक के ऊपर बैक टेस्ट कीजिएगा। निफ्टी के ऊपर भी आप ये strategy ले सकते हो और निफ्टी के ऊपर भी ये strategy बना सकते हो। एक एग्जाम्पल हम निफ्टी का भी आपको दिखा देंगे कि किस तरीके से निफ्टी में भी ये strategy वर्कआउट करते हैं, और उसके बाद आपको पता चलेगा सिर्फ स्टॉक ही नहीं इंडेक्स में भी ये strategy आप यूज़ कर सकते हो। आइए देखते हैं निफ्टी का एग्जाम्पल। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं ये निफ्टी का एग्जाम्पल है तेरह मार्च का। ये नौ पंद्रह की पहली कैंडल है और इसका जो मूवमेंट है वो पॉइंट फोर्टी सेवन परसेंट है। अब निफ्टी में क्या होता है कि एक परसेंट इतनी भी बड़ी मूवमेंट ज़्यादा नहीं आती है। अगर कोई डे है, ट्रेंडिंग डे है तो आ सकती है, लेकिन पहले ही कैंडल में इतनी बड़ी मूव नहीं आती है। तो इसका टारगेट भी आप एक परसेंट से थोड़ा अगर कम मिल जाए, क्योंकि निफ्टी में पॉइंट्स अच्छे मिलते हैं, तो भी आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन इस strategy में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस मार्क करना भी बहुत ज़रूरी है।
तो इसका अगर हम हाई लो अगर मार्क कर दें, अगर हम हॉरिजॉन्टल ले लें लाइन और यहाँ पे हाई मार्क कर दिया और यहाँ पे लो मार्क कर दिया, तो लो ब्रेक हुआ है साढ़े ग्यारह बजे, यानी कि पेशेंस आपको रखने पड़ेंगे। अगर ये ब्रेक नहीं होता है तो ट्रेड नहीं लेना है। तो ब्रेक होने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर हम इसको नीचे खींच लें इस तरीके से, तो यहाँ पे ब्रेकडाउन मिला है हमें। और स्टॉप लॉस अगर हम बात करें तो निफ्टी के कंपैरिजन में देखोगे तो आप बोलोगे बहुत बड़ा स्टॉप लॉस है 143 पॉइंट का, लेकिन आपको ये करना पड़ेगा क्योंकि रिवॉर्ड भी आपको उस तरीके से मिल सकता है। तो 1.58% अगर हम तीन बजे तक की कैंडल देखें तो 1.58% का यहाँ पे हमें प्रॉफिट जो है वो दिखाई दे रहा है, 274 पॉइंट्स का प्रॉफिट। और अगर एक परसेंट तक ही हम इसे सीमित रखते हैं तो भी हमें यहाँ पे 171 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता है। और रिस्क रिवॉर्ड आप देखोगे तो one S to one point two का हमें वन परसेंट तक यहाँ पे मिल जाता है। तो निफ्टी में भी ये strategy वर्कआउट होती है, लेकिन वोलेटिलिटी संभाल के थोड़ा, निफ्टी में बहुत ज़्यादा वोलेटिलिटी होती है, इसकी वजह से मैं प्रेफर करता हूँ इस strategy को स्टॉक में ट्रेड करने के लिए। निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक को आपको ट्रैक करना होगा, थोड़ा सा मैन्युअली वर्क है, लेकिन ये सारी चीज़ें आपको करनी पड़ेगी अगर आप इंट्राडे में एक सक्सेसफुल ट्रेडर बनना चाहते हो तो। तो आई होप ये strategy अच्छी तरीके से आपको समझ में आ गई होंगी।
तो दोस्तों देखा आपने कि किस तरीके से हमने कुछ रूल फॉलो करके 15 मिनट टाइम फ्रेम के ऊपर एक strategy आपको बताई है। आप भी अगर इस strategy को यूज़ करते हो तो आपको भी फ़ायदा हो सकता है, लेकिन एक बार फिर से कहूँगा कि बैक टेस्ट करने के बाद ही ये strategy थोड़ी बहुत यूज़ करना, क्योंकि सिर्फ मैंने बैक टेस्ट की है डायरेक्टली यूज़ करना शुरू करना है ऐसा थोड़ा सा मत कीजिएगा। आप खुद भी थोड़ा सा और स्टॉक के ऊपर बैक टेस्ट कीजिएगा और आपको समझ में आ जाएगा कि इसकी एक्यूरेसी और भी अच्छी हो सकती है। वीडियो कैसा लगा ये मुझे कमेंट में बता देना। अगर आपको भी ऐसी कोई strategy पता है तो वो भी कमेंट में बता देना। वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना।